ओम शांति। आज 15 अक्टूबर 2022 है। आज के Slogan से हम वरदानों की शक्ति का महत्व जानेंगे कि वरदान की शक्ति जीवन में क्या-क्या कर सकती है। तो आइए सुनते हैं आज का Slogan. वरदानों की शक्ति जमा कर लो तो परिस्थिति रूपी आग भी पानी बन जाएगी। वरदान वो शक्ति है जो हमें बिना मेहनत के सफलता का अनुभव कराती है। वरदान वो शक्तिशाली पंख है जो परिस्थिति के पहाड़, मुसीबत के पहाड़ गिरने पर भी ऊंची उड़ान भरने की समर्थी प्रदान करती है। वरदान वो कवच है जो हमें सदा सुरक्षित महसूस कराते हैं। वरदान वो गार्ड है, वो गाइड है जो हमें जीवन में गाइड करते हुए ऐसे ले जाते हैं जो किसी भी परिस्थिति में हमारा बाल भी बांका नहीं करने देते। इतनी शक्तिशाली है वरदानों की शक्ति। परंतु इस वरदानों की शक्ति को अनुभव करने के लिए पहले मुझे अपने जीवन में वरदानों को जमा करना होगा, वरदानों को कमाना होगा। तो उसके लिए क्या विधि है, क्या करना होगा जिससे वरदानों की शक्ति हमारे जीवन में जमा हो जाए। ये बहुत ही सहज विधि है। वरदान प्राप्त करने के लिए हमें बहुत बड़े-बड़े कार्य या बहुत बड़ी-बड़ी तपस्या या त्याग करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन बहुत छोटे-छोटे श्रेष्ठ कर्मों द्वारा हम अपने जीवन में वरदानों को प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन वो छोटे-छोटे कर्म भी गुणों और शक्तियों के आधार से हो, ये बहुत ज़रूरी है। जब हम किसी के व्यवहार में आए, किसी से बातचीत करें, तो हमारा व्यवहार उनके साथ बहुत श्रेष्ठ हो, नम्रतापूर्वक हो, रिस्पेक्टफुल हो, और जब हम उनके साथ बोल बोले तो उस बोल में मधुरता हो। तो ऐसे छोटे-छोटे श्रेष्ठ कर्मों से जिसके अंदर हमारे कर्म के अंदर गुण हो, ईश्वरीय गुण हो, दैवी गुण हो, तो उससे तुरंत ही सहजता से वरदानों की प्राप्ति हो जाती है। और साथ-साथ आए बेले में हरेक आत्मा को सहयोग का हाथ बढ़ाकर करके चले तो उससे भी वरदानों की प्राप्ति होती है।
इसके अलावा एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात पर हमें गौर करने की ज़रूरत है कि वरदानों की श्रेष्ठ प्राप्ति के लिए हमें अपने अंदर के आलस और अलबेलेपन को त्याग करना होगा। हमें अपने आप को कंफर्ट जोन से बाहर निकाल करके सेवा पर तत्पर रहना होगा। ऐसी सेवा जिससे दूसरों को हड्डी सुख की प्राप्ति हो। उस हड्डी सुख की प्राप्ति होने से सभी आत्माएं दिल से दुआ देती हैं और वही दुआ हमारे जीवन में वरदान के रूप में जमा हो जाते हैं। और यही वरदानों की शक्ति जमा होते होते वो ऐसी शक्ति बन जाती हैं जो हमें उड़ा करके ले जाते हैं और जो परिस्थिति रूपी जो अग्नि है वो भी पानी बन जाते हैं। अर्थात जो विपरीत परिस्थिति है वरदानों की शक्ति के आगे पल भर में परिवर्तन हो जाते हैं। इसलिए ऐसे छोटे-छोटे श्रेष्ठ कर्म और शुभ कर्मों के द्वारा हम अपने जीवन में वरदानों की शक्ति को जमा करें और हर परिस्थिति को परिवर्तन करते हुए आगे बढ़ते चले। ओम शांति।